न्यूजीलैंड के खिलाफ सूर्या ने दिखाई महानता, पूरी दुनिया हुई sky की दीवानी। बीच मैच में आ गई नई मजेदार विकेट का बलिदान कर गए सूर्य कुमार। न्यूजीलैंड के खिलाफ रन आउट होते ही सूर्या की 33 साल की मेहनत हुई बेकार। एक संकेत जिससे साफ हो गया दुनिया का नंबर एक बल्लेबाज भी टूट गया है। सूर्या के रन आउट पर विराट ने दिया ऐसा बयान जिसे सुन सूर्या के फैंस भड़क उठे। नमस्कार दोस्तों, क्रिकेट की 10 बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। जैसे ही हार्दिक पांड्या को बांग्लादेश के खिलाफ चोट लगी, न्यूजीलैंड के खिलाफ सूर्या को मौका मिला, लेकिन वो मौका सूर्या ने ऐसे ही गवा दिया। या यूं कहें कि सूर्या की किस्मत भी बड़ी खराब है, क्योंकि न्यूजीलैंड के खिलाफ दूसरी पारी में सूर्या इकतीसवें ओवर में रन आउट हो गए। सूर्या का उस समय स्कोर महज दो रन ही था। विराट नॉन स्ट्राइक एंड पर थे, सूर्या एक रन लेने के चक्कर में रन आउट हो जाते हैं। इसके बाद सूर्या काफी नाखुश दिखते हैं। सूर्या की टेंशन इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि वो ट्विटर पर अपने लिए एक पोस्ट भी नहीं डाल पाते। सूर्या के रन आउट होते ही करोड़ों फैंस के दिलों की धड़कनें रुक सी जाती हैं, सभी फैंस मायूस हो जाते हैं। सूर्या के फैंस को करारा झटका लगता है। अब ऐसे में 28 को होने वाले इंग्लैंड के खिलाफ मुकाबले में सूर्या को मौका मिलना भी तय नहीं माना जा रहा है। यदि हार्दिक पांड्या चोट से उभर जाते हैं तो सूर्या का बेंच पर बैठना लगभग लाजमी है, लेकिन हार्दिक की चोट भी काफी गंभीर बताई जा रही है और उन्हें दो मैचों में और रेस्ट दिया जा सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हार्दिक पांड्या इंग्लैंड के खिलाफ मैच नहीं खेलेंगे, तो ऐसे में सूर्या इंग्लैंड के खिलाफ मैच खेलते नजर आएंगे। लेकिन रन आउट होते ही सूर्या को क्यों आया गुस्सा, Virat Kohli की इस पर क्या राय थी, रोहित शर्मा का इस पर क्या रिएक्शन था, टीम के बाकी खिलाड़ियों ने सूर्या का कैसे प्रोत्साहन किया, आगे हम बताएंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, भारत न्यूजीलैंड के मैच में चार मैचों के बाद पानी पिलाने के बाद सूर्या को जैसे ही मौका मिला, सूर्या के सभी फैंस खुश हो गए। सूर्या के फैंस ने इमेजिनेशन कर लिया होगा कि सूर्या इस मैच में काफी कमाल की बल्लेबाजी करेंगे और कुछ चौके छक्के हमें जरूर देखने को मिलेंगे। लेकिन इकतीसवें ओवर में सूर्या के रन आउट होते ही सूर्या के फैंस के चेहरे मुरझा गए। दरअसल इकतीसवें ओवर में सूर्या को मिचेल सेंटनर ने रन आउट कर दिया, लेकिन इसमें Virat Kohli की भी काफी ज्यादा गलती बताई जा रही है। लेकिन विराट ने सूर्या से माफी मांगते हुए कहा, ये क्रिकेट में होता रहता है, मैं अपने सूर्या भाई से माफी मांगता हूं। कप्तान रोहित शर्मा भी सूर्या के रन आउट से काफी नाखुश थे। उन्होंने भी बाद में सूर्या को कहा, रन आउट तो क्रिकेट का एक अंग होता है जो कि होता रहता है। वहीं कोच राहुल द्रविड़ ने भी सूर्या का हौसला अफजाई करते हुए कहा, कोई बात नहीं Surya, run आउट होना लाजमी है, बाकी तुम्हें रन आउट पर ध्यान देना चाहिए, तुम्हें क्रिकेट के लिए अवेयरनेस रहना चाहिए। लेकिन इसमें हम आपको बता दें, इसमें सूर्या के साथ साथ विराट की भी काफी ज्यादा गलती थी। लेकिन मैं आपको बता दूं, क्रिकेट के खेल में रन आउट होना एक लाजमी चीज है। इससे पहले न्यूजीलैंड के खिलाफ जब 2019 के वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में M S Dhoni run out हुए थे, तब भी टीम इंडिया के काफी खिलाड़ी मायूस हो गए थे, क्योंकि वो एक निर्णायक मैच था जिसके बाद टीम इंडिया वर्ल्ड कप के फाइनल में प्रवेश कर सकती थी।
और यहाँ पर Suryakumar Yadav जैसे ही run Out हुए तो भी टीम के सभी खिलाड़ी मायूस हो गए। वहीं हम आपको बता दें, सूर्या के run Out से अब ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि सूर्या को इंग्लैंड के खिलाफ भी मौका दिया जाएगा। इस बात पर 100% मोहर लग गई है, क्योंकि हार्दिक पांड्या अभी चोट के कारण बाहर ही रहेंगे और अगले दो मैचों में आराम कर सकते हैं। उस मैच में सूर्या को एक और बड़ा मौका मिल सकता है। इस मैच में सूर्या को दिखाना होगा कि वो किस किस्म के खिलाड़ी हैं, वो क्या कर सकते हैं और क्या नहीं, क्योंकि वर्ल्ड कप 2023 में कई खिलाड़ी जैसे हेनरिक क्लासेन का वो बहुत ही शानदार शतक और ग्लेन मैक्सवेल की वो 40 गेंदों में शतक, इन खिलाड़ियों ने बताया कि वनडे को टी ट्वेंटी जैसा कैसे बनाया जा सकता है। वहीं सूर्या तो टी ट्वेंटी के नंबर एक बल्लेबाज हैं, जो कि वनडे क्रिकेट में भी धमाल मचा सकते हैं। तो अब देखना यह होगा कि सूर्या क्या अगले मैच में इंग्लैंड के खिलाफ शानदार वापसी करेंगे या फिर नहीं। Bureau report, cricket Masala.